Hi twelfth, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपना rural development चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। और यकीन मानिए गाइस एक बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है क्योंकि ये हमारे देश की मिट्टी से जुड़ा हुआ चैप्टर है, यानी कि गांव से जुड़ा हुआ चैप्टर है। rural development का मतलब आप जानते हो, यानी कि रूरल मतलब तो आपको पता है ना, गांव एरिया, विलेज जिसे हम कहते हैं, और उसमें डेवलपमेंट करना rural development कहलाता है। अब गाइस ये डेवलपमेंट है क्या, किन चीज़ों का डेवलपमेंट किया जाए, तो स्टार्ट करने से पहले गाइस एक लाइन जो हमेशा मैं कहती हूँ कि अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, और हाँ आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं गाइस हम अपने चैप्टर को। देखो rural development का पहले तो मैं आपको नॉर्मल सेंस में मतलब बताती हूँ। देखो rural development बोले तो गांव में डेवलपमेंट होना, और अर्बन किसे कहते हैं गाइस, शहरों में, है ना। अब rural development मतलब गाइस एक गांव है, वहां पर हमें डेवलपमेंट करनी है। डेवलपमेंट का मतलब क्या हुआ, वहां पर हमने एक हॉस्पिटल बना दिया, वहां पर हमने एक स्कूल खोल दिया, और चलो हमने रोड भी बना दी, वहां पर बिजली भी लग गई, वहां पर और क्या हो गया डेवलपमेंट। डेवलपमेंट और क्या हो सकता है गाइस, चलो हमने एक बैंक भी खोल दिया, राइट। सो क्या ये डेवलपमेंट इनफ है? नहीं गाइस, डेवलपमेंट वो ये सिर्फ अभी आपने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया वहाँ का। डेवलपमेंट तब होगा जब यहाँ पर रहने वाले लोग जो होंगे वो गाइस पढ़े लिखे होंगे, उनकी हेल्थ अच्छी होगी, उनकी सोच अच्छी होगी, तब उसे डेवलपमेंट कहते हैं। सो डेवलपमेंट सिर्फ इकोनॉमिकली यानी कि इकोनॉमिक सेंस में नहीं देखना, हमें सोशली सेंस में भी देखना है, लोगों में भी देखना है डेवलपमेंट, उनका पढ़ा लिखा होना, उन्हें रोजगार मिलना, उनकी हेल्थ अच्छी होना डेवलपमेंट है। सो rural development का मतलब समझ आया, overall development, not only the economic section but social, socially भी डेवलपमेंट लेके आना हमारा rural development होता है। सो गाइस एक बुक की लैंग्वेज है, उसमें डेफिनेशन पढ़ते हैं। Rural development refers to continuous, continuous मतलब लगातार, एंड कॉम्प्रिहेंसिव यानी कि काफ़ी सारी चीज़ों का, जो कि आपने देखा ही अभी तो ये सिर्फ गिनती की चार पांच चीज़ें, इसके अलावा लाखों चीज़ें होती हैं गाइस डेवलपमेंट में। So rural development refers to continuous and comprehensive, लगातार, ये नहीं कि एक बार डेवलपमेंट कर दी उसके बाद जैसे सरकार गायब हो जाती है, नहीं, वो चीज़ नहीं। डेवलपमेंट का मतलब होता है लगातार प्रयास करते रहो, बदलाव आएगा। So rural development refers to continuous and comprehensive यानी कि काफ़ी सारी चीज़ें, socio economic process. So rural development क्या होता है? rural development एक continuous and comprehensive socio economic process है, सोशली भी है और इकोनॉमिकली प्रोसेस है। क्यों करते हैं? Attempting to improve all aspect of अटेम्प्टिंग टू इम्प्रूव, अटेम्प्ट कर रहे हैं क्यों? To improve the all aspect of rural life. हम ये क्यों कर रहे हैं? ताकि हम चाहते हैं रूरल लाइफ का हर एक पन्ना जो हो वो इम्प्रूव हो सके। सिर्फ इन्हीं मायनों में नहीं, अगर हम लोग अभी खेती करते हैं तो हमारी खेती बहुत अच्छी तरीके से हो सके, नई टेक्नोलॉजी से हो सके। अब गाइज आप लोगों को पता होगा, मतलब ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे देश की टू थर्ड पॉपुलेशन जो है वो किन कामों में लगी है, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर में दो तिहाई जनसंख्या हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर के ऑक्यूपेशन से जुड़ी है। तो हमें एग्रीकल्चर सेक्टर को इम्प्रूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर हम rural development करना चाहते हैं। और हमारे देश का थ्री फोर्थ पॉपुलेशन जो है हमारे देश की वो रूरल एरियाज में रहती है। तो डेवलपमेंट आप समझो कितना ज़रूरी है, हमारा देश तभी आगे बढ़ सकता है जब हम इतना बड़ा हिस्सा पॉपुलेशन का डेवलप करेंगे जो कि गांव में रहता है, या फिर इतनी एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलप करें क्योंकि जनसंख्या तो सारी इस पर डिपेंड है। सो, ये बहुत बड़ा हमारे लिए चैलेंज है, बहुत बड़ा हमारे लिए उद्देश्य है, एम है कि हमें rural development करनी है, जिसमें हम लोगों को क्या करना है, continuous and comprehensive socio economic process है। क्यों करते हैं? Attempting to improve the all aspect of rural life, not one aspect, all aspect of rural life, ठीक है। तो उसे rural development कहते हैं। अब उन्होंने उसका प्रोसेस बताया कि उसमें आपको क्या करना है, तो बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं। सबसे पहला है डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, यानी कि ये जो इंसान है ना जो घर में रह रहा है उसको डेवलप करो। अब उसे डेवलप करने का मतलब उसको एजुकेशन प्रोवाइड करो, उसकी हेल्थ अच्छी करो, उसको रोजगार दो, that is development. So development सबसे पहली चीज़ हमें इन लोगों को जो लोग रह रहे हैं यानी कि हम लोग, इन्हें डेवलप करना है। सेकंड इंफ्रास्ट्रक्चर, जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो दूसरी हैं, तो सेकंड हमें डेवलपमेंट करनी है इंफ्रास्ट्रक्चर की, जिसमें रोड, हॉस्पिटल, बैंक सारी चीज़ें आती हैं गाइस। थर्ड है लैंड रिफॉर्म। लैंड रिफॉर्म हमारे एग्रीकल्चर से जुड़ा है, क्योंकि हमारी दो तिहाई जनसंख्या एग्रीकल्चर पर डिपेंड है, तो हमें लैंड रिफॉर्म करना। लैंड रिफॉर्म में हमें जो हमारे किसानों के ऊपर एक्सप्लॉयटेशन होता है वो हटाना है, जो मीडिएटर होते हैं, ज़मींदार होते हैं, जो उन्हें एक्सप्लॉइट करते हैं, उनको हटाकर एक्चुअल जो फार्मर्स हैं उनको ज़मीन पहुंचाना। Fourth guys, elevation of poverty, यानी कि गरीबी दूर करना, क्योंकि गांव में बहुत ज़्यादा गरीबी देखी जाती है, तो उस गरीबी को दूर करना भी एक मकसद है। अगर हम rural development करना चाहते हैं तो गरीबी तो एक सबसे बड़ा कहते हैं ना समस्या है, एक जड़ है, तो उसको हटाना है। फिफ्थ में गाइस डेवलपमेंट करनी है हमें प्रोडक्टिव रिसोर्सेज की। प्रोडक्टिव रिसोर्सेज यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर से हटके और भी काम, काम गांव में खोलना। सिर्फ एग्रीकल्चर ही हमें गांव में एक जॉब अपॉर्चुनिटी ना नजर आए, बल्कि उसके अलावा और भी बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटी नजर आए हमें गांव में, तो वो बनाना, जैसे कि फा-, फार्मिंग के अलावा वहाँ पे हम फिशिंग कर सकें, तो ये सारी अलग अलग चीज़ें और कर सके, खेतों को, खेतों की जगह को और कैसे यूज़ कर सकते हैं हम लोग, तो वो चीज़ डेवलप करना भी हमारा मकसद रहेगा ताकि देश में rural development हो सके। क्योंकि हमें पता है कि हमारी सबसे ज़्यादा जनसंख्या एग्रीकल्चर सेक्टर में और सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन हमारी रूरल पॉपुलेशन है, तो इसलिए हमें उन्हें डेवलप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक देश को आगे बढ़ाने के लिए, हमारे देश को यानी कि इंडिया को आगे बढ़ाने के लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी भी बहुत ज़्यादा लोग गरीबी रेखा से नीचे रह रहे हैं, तो उन्हें अगर ऊपर उठाना है तो हमें सबसे पहला अहम कदम जो उठाना है गाइस वो rural development के लिए उठाना है। तो गाइस आई होप आपको इसका मीनिंग और क्या काम करने हैं हमने इसमें वो समझ आया होगा। अगर इसके अलावा आपका कोई भी डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर मेरे से पूछ सकते हो, और अगर वीडियो पसंद आई है तो ऐसे नहीं जाना, प्लीज़ लाइक करके जाइए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you.